आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि अगर आपके Redmi या फिर MI के फ़ोन में यहाँ पर अगर YouTube app work नहीं कर रहा है या फिर YouTube app से रिलेटेड अगर आपको कोई प्रॉब्लम आ रही है या आपके फ़ोन में ओपन नहीं हो रहा है तो कैसे ठीक कर सकते हैं, आइए आज की इस वीडियो में जानते हैं। तो इसके लिए आप अपने फ़ोन में सेटिंग्स को ओपन करिए। फ़ोन की सेटिंग्स में आने के बाद नीचे स्क्रॉल करिए और एक ऑप्शन आपको मिलेगा ऐप्स या फिर मैनेज ऐप्स, इस पर क्लिक करिए। और यहाँ पर इस पर क्लिक करने के बाद मैनेज ऐप्स पर क्लिक करिए और यहाँ पर आपके फ़ोन के सारे एप्लीकेशन आ जाएंगे। अब आपको नीचे स्क्रॉल करके सर्च कर लेना है यूट्यूब। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इस टाइप से आपको मिलेगा यूट्यूब। अगर आपको ये नहीं मिलेगा तो ऊपर आप सर्च कर सकते हैं। अब उसके बाद YouTube पर क्लिक करिए और नीचे फोर्स स्टॉप पर क्लिक करिए, उसके बाद ओके करिए। क्लियर डेटा का एक ऑप्शन आएगा, इस पर क्लिक करके क्लियर डेटा पर क्लिक करके क्लियर ऑल डेटा पर क्लिक करके ओके करिए। ये सेटिंग्स करने के बाद एक ऑप्शन आपको मिलेगा रिस्ट्रिक्ट डेटा यूसेज, इस पर क्लिक करके आपको चेक करना है अगर आपका मोबाइल डेटा या फिर वाईफाई यहाँ पर सेलेक्ट नहीं है तो सेलेक्ट करके ओके कर दीजिए। इतनी सेटिंग्स करने के बाद आपको बैक आ जाना है और अपने फ़ोन में सेटिंग्स में ही एक ऑप्शन आपको मिलेगा SIM card and mobile network, इस पर आपको क्लिक करना है। जिस सिम का आप नेट यूज करते हैं उस पर क्लिक करिए। उसके बाद आपको चेक करना है प्रेफर्ड नेटवर्क टाइप, आपका प्रेफर LTE select होना चाहिए। उसके बाद आपको एक ऑप्शन मिलेगा नीचे एक्सेस पॉइंट नेम्स, इस पर क्लिक करके नीचे रीसेट पर क्लिक कर दीजिए। और ये रीसेट होने के बाद आपको बैक आ जाना है और आपकी सेटिंग्स कंप्लीट हो चुकी है। इतनी सेटिंग्स करने के बाद अपने फ़ोन को आपको बंद करके चालू करना है, यानी कि रीस्टार्ट करना है। उसके बाद आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। आप यहाँ पर चेक कर सकते हैं। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।